Hello everyone, this is Ram Vishnoy and you're watching Geographic Guru. आज की इस एपिसोड में इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे? आज हम बात करने वाले हैं Class 9 से 12 की Students की और continue रखेंगे हमारी Class 9 से 12 की Project, Assignment और Practical की Series को. देखिए, Class 9 से 12 की बात करें तो आपके बहुत सारी Subjects होते हैं, कुछ सबजेक्ट आपके Practical सबजेक्ट होते हैं, कुछ आपके Non Practical सबजेक्ट होते हैं, इसके लाब आपके पास Vocational सबजेक्ट भी होते हैं. और इन सब में जो आपका Project होता है, आपकी Practical होते हैं, बहुत माइने रखती है, आपको अच्छा percentage लेना है, कई बार ऐसा होता है, कि हमने Practical फाइल को बहुत अच्छे से प्रिपेर कर लिया, वाइवाब में अटक हैं, कोई बात नहीं, आपको अच्छा स्कोर मिलेगा, कई बार लगता है, एक्जामनर को भी लगता है, कि हो सकता है, कि बच्छा प्रेशर में आ गया होगा, तो वो चीजें बहुत माइनी रखती है, कि आपने Practical को कैसे बनाए, आपने Project को कैसे बनाए, आपने Assignment किस टाइप से सब्मिट किये, तो उसके लिए कोशिस करनी चाहिए, कि हम अगर वो जब प्रिपेर करें, तो बहुत अच्छे यूनिक लेवल का होना चाहिए, क्योंकि जब हम जितने efforts दे रहे हैं, theoretical पार्ट में, तो उसका कुछ percentage तो हमें यहाँ पर भी देना चाहिए, तो इस सीरीज में हमने काफी सार सब्जेक्ट के project हैं, practical files हैं, उनकी outline, उनके samples आपको provide करवाए हैं, अगर आपने उन videos को नहीं देखा तो आप playlist में जाए, projects and assignments की अलग से एक जो playlist बनाएगी है, तो वहाँ पे आप इनको search कर सकते हैं, कुछ subject के हमने triple या उससे भी ज्यादा आपको videos available करवाए हैं, और बाक सब्जेक्ट के भी practical आपके साथ share करेंगे, आज हम बात करेंगे chemistry की project की, chemistry के practical की हम बात करने वाले हैं, देखिए 9, 10th के students उनको idea मिलेगा और ये 11, 12th के students हैं, उनके लिए particular तरीके से की हाँ, इस तरीके से में तियार करनी है, तो मैं आपके साथ share करने वाला हूँ, class 12th की chemistry की, जो investigatory project है, या investigatory practical file है, वो मैं आपके साथ share करूँगा, this is one of the best practical, बहुत शांदार तरीके से practical को बनाए गया है, तो क्या include करना है, क्या include नहीं करना, उसके हम बात करेंगे, let's begin, चली, शुरुआत करते हैं, तो जैसा कि आप देख पारें, ये chemistry की आपकी investigatory project रहेगा, देखे, कोई भी subject है, तो subject की जब हम practical बनाते हैं, तो शुरुआत कहां से होती है, शुरुआत होती है, उसके cover page से, cover page must be thematic, thematic होना चाहिए, बहुत अच्छा होना चाहिए, okay, thematic का मतलब ये होता है, कि जब आप उसको particular एक color को choose किये, जिससे related आपका cover बनेगा, और उसकी ह पहलक है, वो पूरी practical में दिखाई देनी चाहिए, okay, पहली चीज, दूसरी चीज, जो cover आप use करोगी, उसके उपर आपको ना अपना name mention करना है, ना कुछ और mention करना है, वहाँ पी सिरफ आपका जो title है, जो subject है, वही mention होना चाहिए, कि subject और उसका topic क्या है, वो mention होना कि उसका सिरफ front ही cover नहीं करना, back side भी cover होना चाहिए, मालेजे हम हाथ में लेकर के खड़ी है, बैठी है, practical को उल्टा भी रखा गया table के उपर, तो भी वो लगना चाहिए, कि हाँ भाई, ये chemistry की है, ये physics की है, ये bio की है, ये geography की है, ये history का project है, वो वहीं से दिखना और जब ये सारी चीजे हो जाए तो उसको laminate भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप practical बना लेते हैं, बहुत अच्छी बनाई है, naturally है, बहुत अच्छी बनाई है, तो काफी सारे friends है, उनको आप मना नहीं कर पाती है, teacher के पास checking के लिए भी जाती है, कई बार वो करते हैं कि कर ले जाएगा, तो खराब हो जाता है, कवर कि आपने इतना hard work किया, तो उसको laminate जरूर कर लीजिएगा, ठीक, तो ये तो बात हुए हमारी कवर की, उसके बाद आगे क्या बढ़ेंगे, उसके बाद जो हमारा next चीजे रहेगी, जैसी यहाँ पे देखे कि student ने अपना name mention किया, class, role number, subject mention किया, तो हमें ये चीजे यहाँ पे नहीं करनी है, ठीक, यहाँ पे दो हमारा सब कुछ title रहेगा, हमें जो first page रहेगा उसके अंदर, practical में, वो रहेगा हमारा introduction का page, उसमें mention करोगे, school name, clear, capital letter में, school name, उसका code, और उसके बाद name, class, section, role number, आपका subject, date of submission, subject teacher name, य ये सारी details आपकी आएगी, next page के उपर, हलांकि ये जो page आपका बनेगा, वो बनेगा, जैसी यहाँ पे लिखा गया होना चीए, plain paper, line वाला जो paper है, उसके उपर नहीं बना हुए, क्योंकि उतना ज़्यादा वो effective सा नहीं लगता, उतना ज़्यादा attractive नहीं लगता, clear, तो ये आपका first page बनेगा, cover के अंदर जाने के बाद, ठीक, उसके बाद next चीज़ जो हमें include करनी है, next thing जो रहेगी, index बनेगा हमारा, index हलांकि ये number four पे आना चीए, first page आपका introduction का हो जाएगा, second page आपका acknowledgement का, third आपका certificate का, fourth पे आप index को लगा दोगे, index का जो page है, वो page भी देखे, यहाँ पे use किया गया, आप Google पे search करोगे, तो और better आपको मिल जाएगा option, कि ये होना चीए attractive, ओके, ये नहीं कि सिरफ हम notebook की तरह बना ले, क्योंकि ये आपकी project या practical जो file होती है, तो वो कुछ अलग level की होती है, तो इसमें आपको serial number add करना है, topic add करना है, page add करना है, sign की किसी कार्ण से हुए नहीं, तो ऐसा लगेगा कि आपने timely submit नहीं करवाया, तो इससे better है कि remarks यूज कीजिए, अगर teacher चाहेंगे, यहाँ पे sign करना है, तो वो कर देंगे, नहीं किया, तो that's okay, okay, clear, तो ये सब कुछ और यहाँ पे, आप page number mention करोगे, one, two, three, जहाँ पर भी clear, तो ये हो गया, उसके बाद next is क्या करोगे, next जो thing रहेगी, that is the acknowledgement, acknowledgement क्या होता है, acknowledgement एक तरिके सी होता है, इसको exact हिंदी का word अगर यूज करें तो बड़ा complicated सा हो जाता है, सवकृती, acknowledgement होता है कि हम acknowledge करते हैं, जिन्होंने हमें guide किया है, help किया है, उसमें आप अपने subject teacher, या मैम है, वो आप अपने friends, अपने classmates, अपने parents है, उनको एक तरिके से thank you बोलते हो, तो यहाँ पे as it is, language को ले सकते हो, clear, इसको आप लीजिए as it is, और उसको copy paste कर लीजिए, अपने requirement के coding आप इसको change कर लोगे, clear, उसके बाद next जो आपका रहेगा, वो रहेगा certificate का पीज, होना चाहिए, क्योंकि आप external और internal के sign यहीं पे होने, तो इसकी भी language as it is, आप ले लोगे, this is to certify that Kamaxinagar of class 12th B has completed her project file under the supervision, like that, कि यह एक तरह की से teacher की दरफ से issued होते हैं, यहाँ पे sign होते हैं, internal और external के, okay, तो यह हो गया आपका, और उसके बाद, इस certificate के बाद, जो आपका index वाला page लगेगा, clear, उसके बाद हमारा सुरू होगा, objective का page आजाएगा, first, objective की chemistry project को, आप prepare करें तो इसको objective क्या है, to study the digestion of the starts, जो starts का digestion है, उस system को समझना है, तो जो भी आपका index topic के उपर बना रहे हो, तो उसको समझना है, इसके लावा आपके और क्या सब objectives है, तो उनको यहां पे include करो, कि यह हमारे objective है, और यह समझने के हम कोशिस करेंगे, इस project के थ्रू, clear, और इसमें देखें कि यहां पे जब यह start होता है, यहां objective है, तो इसके opposite side जो रहेगा page, ऐसे होगा न आपका, यहां पे plain paper होगा, back side है, यहां पे आपका line का paper है, तो यहां पे objective लिख किया, तो जो भी cover यूज किया, तो वो paper यहां पे लगाईए, ठीक थोड़ा सा border बाहर दिखाए दे और बीच में आप picture को paste कीजिए, तो वो thematic जाएगा, कि देखिए, एक flow में चल रहा है, मक्षन की तरह, okay, ऐसे आपको use करना, और यह center में ही होना चाहिए, यहां कि rough तरी प्रोजेक्ट में जो भी topic ले रहे हो, उसके बारे में कुछ लाईने लिखोगे, कि हम यह यह चीज़े करेंगे, तो वो आप introduction लिखोगे, यह topic आपके अलग-लग हो सकती, उसके बाद इसी type से आपको opposite जो side है, वहां पे आपको use करने है pictures, उसके बाद यह कि आप mention करोगे, यह जो क्योंकि chemistry, physics की अगर हम बात करें, बायो की बात करें, तो उसमें हम जब experiments करें, तो वहां पे हमें material की requirement है, तो required material लिखोगे कि experiment जो करेंगे, तो उसके लिए हमें material की need होगी, जैसे test tubes, test tube stand, one dropper, breaker, stopwatch, okay, starch, iodine solution, thermometer, okay, like that, तो यह सारी चीज़े चाहिए, तो वो आप mention करोगे, next page आपका, इस सीज़ का हो जाएगा, as it is, यह भी बनाए जा सकता है, clear, यह होगे, उसके बाद आपके experiments रहेंगे, experiment देखें कि आपके book में से आप experiment ले सकते हो, अगर teacher ने guide किया, तो उनको लीजिए, otherwise आप अब energy के coding ले सकते हो, तो minimum three experiments आपको include करना है, तो experiments होग जो page है, उस page के उपर आपको show करना है, okay, तो cover क्या कैसे करना है, कि जो experiment है, वो आपको कोशिस करने कि minimum two pages तक वो जाए, और minimum उससे related to, और maximum four pictures को आपको add करना है, ऐसे ही, फिर आप second experiment ले लोगे, उसको भी add कीजिए, उसके बाद third experiment ले लोगे, okay, आप देखिए कि इसमें स लिए page लगे हमारे four, अगर आपको लग रहा कि ये छोटे experiments है, तो आप four experiment भी इन में add कर सकते हैं, क्योंकि minimum ये ten to twelve pages के आपकी practical फाइल बन करके त्यार होनी चाहिए, उसके बाद end में हम बात करेंगे, bibliography की, कि हमने ये सब कुछ material कहां कहां से लिया, कहां से हमने जिसे google.com Britannica की बात की, Wikipedia की बात की गई है, सर्श्वती Lab Manual Chemistry की बात की गई है, तो जहां से भी आपने लिया है, तो ऐसे बन करके त्यार हो जाएगी आपकी chemistry की file, और कोशिस करूँगा कि आपको टेलिग्राम चैनल के थूँ इसकी PDF यावलेबल करवा दीजए, ताकि आपके लिए practicals को त्यार करना easy हो जाए, इसके लवा भी आपके कोई question doubt रहते हैं, इसके regarding किसी और subject ही regarding, तो comment section में आप comment कीजीगा, इंस्टाग्राम पे आप follow कर सकते हो, जूड सकते हो, geography group official, और ऐसे geography group जो channel बनावा हमारा telegram पे, वहाँ भी आप connect हो सकते हो, comment section में comment किये जा सकते हैं, को agility और सकते हो, थे हाँ आप हो को झाह झाहू到底 सकते हो को झात हैं, इसके रहते हो, झाहु को जाभ YOU झाते हो, को ऑा ****